गाइस मैं थोड़ी देर पहले ही tauba tera jalwa नाम की एक movie देखकर आया हूँ। सच बताऊँ, ये movie फ्राइडे को रिलीज़ हुई थी। फ्राइडे से देखने की सोची मैंने। आ, टिकट बुक करे, शो कैंसिल हुआ। सैटरडे दो शोज़ के टिकट बुक करे मैंने, एक दिन में था एक रात को था, दोनों शोज़ कैंसिल हुआ है। आज जाके इसका पहला शो चला है, वो भी तब जब एक कपल कहीं से तो उड़ता हुआ आ गया तो वो शो चालू हो गया। मतलब हम छः सात लोग ही थे और वो शो ऑलमोस्ट कैंसिल था, लेकिन वो शायद एक कपल या दो कपल आए कहीं से तो उड़ते हुए और वो आए तब जाके ये शो चालू हुआ। और मुझे पूरा यकीन है उस कपल को movie देखने में तो कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। आ, बात करो इस movie की कहानी की, तो ये movie की कहानी के बारे में तो क्या ही बात करना, कुछ कहानी हो तो बात करी जाए। आ, कहानी कुछ ऐसी है कि रोमी नाम का एक बिजनेसमैन रहता है, उसकी शादी हो चुकी है और उसकी लाइफ में लैला नाम की एक लड़की आती है। अब ये लैला कौन है, क्यों आई है, किस तरह से रोमी और उसका जो कुछ भी होता है वो होता है और उसके बाद क्या कुछ होता है, यही सब हमें इस movie में देखने को मिलता है। अगर मैं इसके स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस movie का स्क्रीन प्ले बहुत ज़्यादा ख़राब लगा है, क्योंकि जिस तरह से movie स्टार्ट होती है अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करती है, हमें कैरेक्टर्स के बारे में बताया जाता है, बताया जाता है ये कैरेक्टर्स किस तरह के हैं, क्यों हैं, आ, क्या कुछ कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा बिलो एवरेज वे में लिखी गई है कि हमारा स्टार्टिंग से ही कोई भी कनेक्शन नहीं बनता पाता और हम नहीं जानना चाह रहे होते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। तो जिस तरह से movie आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, उसमें भी इतना दम नहीं है कि हम इस movie में इन्वेस्ट रहें और जानना चाहें कि बाकी क्या कुछ होने वाला है, जो कि काफ़ी बुरी बात है। जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स की, किसी भी कैरेक्टर में इतनी जान नहीं है कि हम किसी भी कैरेक्टर के साथ थोड़ा भी कनेक्ट हो पाएँ। जो कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स थे वो भी पर्सनली मुझे कुछ खास पसंद नहीं आए। और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है यार इस movie में, लेकिन उन सब पे बात करने का कोई मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि ये सच में ये पूरी movie काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। जहाँ तक बात है एक्टिंग की, भाई इस डिपार्टमेंट की बात ना की जाए तो ज़्यादा बेहतर है। मतलब जो लीड कैरेक्टर है, बाप रे बाप, उनको दो घंटे पंद्रह मिनट के आसपास की movie है और जो दो घंटे पंद्रह मिनट टॉर्चर करते हैं ना, मतलब जब जब वो स्क्रीन पर आते हैं ना, मेरी ऐसी आंखें थी क्या नहीं देखना, इस आदमी की शक्ल नहीं देखनी है। ऐसा नहीं यार मैं रेसिस्ट नहीं हूँ यार कि मैं किसी की शक्ल वगैरह पे कमेंट करूँ, लेकिन नहीं यार वो जितनी ख़राब एक्टिंग कर रहे थे ना वो देखी नहीं जा रही थी। मतलब सच में ऐसा लग रहा था कि यार इससे बेहतर लोग हैं दुनिया में, इसको काम कैसे मिल रहा है। मतलब हंसी आ रही थी मुझे, अजीब सा लग रहा था कि यार इस आदमी को काम कैसे मिला है जिन्होंने उनकी वाइफ रिंकू के कैरेक्टर प्ले करा है। बाप रे, देखा नहीं जाता स्क्रीन पे। आ, Amisha patel ने लैला के कैरेक्टर को प्ले करा जो भर भर के ओवर एक्टिंग करी है। बाप रे बाप, क्या <laughs> एक्टिंग डिपार्टमेंट की बात ना की जाए तो बेहतर है। बात करूँ डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन छोड़ दो यार, डायरेक्टर <laughs> आप अपना काम धंधे आपने जो सीख के आए हो ना वो अपने दिमाग में ही रखो। आप स्क्रीन पे दोबारा अपनी खुरापात प्रेजेंट करने की कोशिश मत करना। जो एडिटिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा बकवास है। ये घंटे, ये movie डेढ़ घंटे से ऊपर की होनी नहीं चाहिए थी। ये movie दो घंटे पंद्रह मिनट के आसपास की है। ये movie डेढ़ घंटे की भी होती तो वो भी एक टॉर्चर ही कहलाती, लेकिन ये movie इतनी बड़ी कैसे हो एडिटर ही समझ सकता है। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो तो और भी ज़्यादा ख़राब है। टीवी सीरियल जैसी प्रोडक्शन क्वालिटी है, अभी इससे ज़्यादा क्या ही बोलूँ मैं। आ, तो ओवरऑल मेरे को तो ये movie बहुत ज़्यादा बकवास लगी। मैं सच में ऐसा फील हो रहा है ना मेरे को कि यार मैं क्यों देख के आया हूँ, पैसे क्यों बर्बाद कर रहे हैं, लेकिन ठीक है अभी इस तरह का काम है तो ये चीज़ें करनी पड़ती हैं। बाकी आप लोगों ने अगर ये movie देखी हो, वैसे तो नहीं देखनी चाहिए, लेकिन अगर फिर भी देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपकी movie कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।